Hello Dosto नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने टाइटल देखा, ठीक है, कि कल की डेट में दो कंपनियां ऐसी है जो कल मार्केट को हिला सकती है। क्यों हिला सकती है? क्योंकि जो दोनों कंपनियां हैं उसके सेक्टर की दोस्तों दिग्गज है, दोनों का काफ़ी नाम चलता है, ठीक है, और दोनों के नाम के साथ दोनों का जो वैल्यूएशन है वो काफ़ी खतरनाक है दोस्तों, जो धमाका एकदम से कर सकता है और इतना धमाका अभी तक कर चुका है जिसके पोर्टफोलियो में वो दोनों कंपनीज है दोस्तों, उसको ही पता है कैसा धमाका किया है। अभी तक अगर वो स्टॉक को, वो कंपनीज को आपने अपने इन्वेस्टमेंट नहीं किया, इन्वेस्टमेंट के प्लान में ऐड नहीं किया है, तो आप पूरा मार्केट छोड़ के निकल जाइए दोस्तों, क्योंकि वो दिग्गज कंपनी है जिनका नाम चलता है, ठीक है। तो चलिए फटाफट से उनके ऊपर कुछ कमेंट्स भी आया है, प्रॉपर तरीके से जानते हैं, प्रॉपर तरीके से वीडियो में कंटिन्यू रहिएगा दोस्तों। Profit guru channel पे भी चिपके रहिए दोस्तों, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार के स्टॉक ला के देता हूँ। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा टेलीग्राम का भी लिंक दिया हुआ है दोस्तों, उसमें भी जाके ज्वाइन हो जाए, क्योंकि डेली बेसिस पे वहाँ पर भी इंट्राडे की टिप्स प्रोवाइड की जाती है। और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दोस्तों हमारा upstox and Angelbroking का लिंक दिया है, वहाँ पर जाइए, demat account open करवाइए और प्रॉपर तरीके से निफ्टी, बैंक निफ्टी और स्टॉक ऑप्शन में भरपूर पैसा कमाइए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को उस सेक्टर के ऊपर लेके चलता हूं। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो मैंने IT sector आप लोगों के सामने ओपन किया है। आज आपको IT sector में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी, ठीक है, मिली होगी, क्योंकि कल रात में जो नैस्डैक था उसमें हमें करीबन 70 से 80 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली थी। अब आप लोगों को पता है कि नैस्डैक में सबसे ज़्यादा IT sector की कंपनी लिस्टेड है, और चाहे वो अपने देश की हो चाहे वो हो, ठीक है, इसमें परफॉर्मेंस तो देखने को मिलता है, ठीक है। आज अगर देखेंगे तो पूरा IT sector का परफॉर्मेंस हमें डाउन होते देखने को मिला। अगर यहाँ पर देखेंगे तो कुछ कंपनी ऐसी है दोस्तों जो अपने बावन बिक के हाई के भी ऊपर निकल गई है, नया बावन बिक का हाई बना चुकी है। तो आप लोगों को ये जो IT sector की कंपनीज है इसमें से आपको फोकस रखना है। मैं आप लोगों को एक बार टिक लगा के बता देता हूँ। जैसे आप देख सकते हो Wipro, Tech Mahindra, TCS, Mindtree, Infosys, HCL Tech, ये लगभग 6 से 7 कंपनियां ऐसी है जो आपको लॉन्ग टर्म में भर भर के पैसा कमा के दे सकती है दोस्तों। जिसके पास 1 लाख रुपए रखा है और वो क्वालिटी वाला स्टॉक ढूंढ रहा है, तो मैं बोल रहा हूँ ये 5 से 6 कंपनी में आंख बंद करके पूरा पैसा डाल दे, आने वाले दिनों में ये धमाका करके देने वाली। और इसी में से ही दो कंपनी है जिनका कल से दिन चालू होने वाला है, ठीक है। तो चलिए एक एक करके आप लोगों को वो कंपनी बताता हूं और वो कंपनी का परफॉर्मेंस दिखाता हूं। तो यहां पर आप देख सकते हो फर्स्ट कंपनी दोस्तों टीसीएस, जिसके बारे में मैं आपको अपडेट दे रहा हूं। यहां पर ऊपर भी आप देखेंगे तो टीसीएस क्वार्टर थ्री रिव्यू मतलब कल इनका रिजल्ट आने वाला है, ठीक है। तो इसके बारे में इन्होंने रिव्यू किया है, ठीक है, कि यहाँ पर प्रॉफिट अगर देखें तो आठ परसेंट इनका बढ़ के आ सकता है ईयर ऑन ईयर, ठीक है, क्योंकि लॉकडाउन जोड़ लो उसमें, लॉकडाउन के बाद बहुत सारी चीज़ों से ये निकल के सालाना तौर पे अपना आठ परसेंट प्रॉफिट अप करने की कोशिश कर रहे हैं। इनके ऊपर रिव्यू ऐसा किया गया। अगर यहाँ पर देखें information technology IT major Tata consultancy service limited, जिसे हम टीसीएस के नाम से भी जानते हैं, कुछ कीज के तौर पे यहाँ पर क्या किया गया है दोस्तों, ये इनका रिव्यू बताया गया है दिसंबर क्वार्टर का, ठीक है। दिसंबर quarter earning session of large के फर्म, अगर आप देखें तो फ्राइडे मतलब कल की डेट जनवरी एट, मतलब कल की डेट फ्राइडे जनवरी एट, ये सभी कल के दिन है। अनाउंसमेंट होने वाला है दोस्तों इनके क्वार्टरली नंबर्स, ठीक है, जो टाटा ग्रुप की दिग्गज आईटी कंपनी है, जो सबसे ज़्यादा टाटा को, टाटा ग्रुप को रेवेन्यू जनरेट करके देने देती है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर जो परफॉर्मेंस किया बताया जा रहा है, वो परफॉर्मेंस बताया जा रहा है दोस्तों कि काफ़ी अच्छा रहने वाला है। और वो कब रहने वाला है दोस्तों, फाइनेंशियल ईयर, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे quarter of the financial year 2021, यहाँ पर अगर आपके देखेंगे तो क्वार्टर थ्री फाइनेंशियल 2021 मतलब काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहने वाला है इनका प्रॉफिट। जो इसके स्टॉक की डिमांड है वो भी मार्केट में काफ़ी है दोस्तों, ठीक है। जो इनका प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट के बाद जो इनकी डिजिटल डील्स है वो भी काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिल रही है। इस प्रकार का बताया जा रहा है इस रिव्यू में दोस्तों। मतलब आप लोगों ने अभी तक अगर टीसीएस में इन्वेस्टमेंट नहीं किया है दोस्तों, तो मैं अभी भी बोल रहा हूँ मार्केट आप छोड़ दीजिए, क्योंकि दोस्तों ये ऐसी कंपनी है जो खतरनाक प्रॉफिट देने वाली। अभी स्टॉक का बायबैक हुआ था, तीन हजार रुपये फ्लोर प्राइस रखा गया था, उससे भी ऊपर कूद के STOCK MARKET में घूम रहा है। अब दोस्तों कुछ ऐसे के वर्ड्स लिखे ले जिसको आप समझ नहीं सकते, जैसे मैं बता देता हूँ, जैसे आप देख सकते हो रोबोट्स परफॉर्मेंस, मतलब काफ़ी स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस, इसका मतलब ये होता है, ठीक है। और बोर्ड ने तो यहाँ पर आप देख सकते हो the board will also consider the declare, मतलब यहाँ पर डिक्लाइन कर दिया गया है क्या, थर्ड इंट्रीम डिविडेंड, मतलब एक साल के क्वार्टर में चार क्वार्टर होते हैं आप लोगों को पता है, तो फर्स्ट एंड सेकंड क्वार्टर दोनों में यहाँ पर क्या डिविडेंड दिया तो और थर्ड में भी इंटरिम डिविडेंड लेके आए हैं। ये शेयर होल्डर के प्रकार से लॉटरी की न्यूज़ हो सकती है। इसके बारे में हमने पहले भी आप लोगों को अपडेट किया था कि शेयर होल्डर की बड़ी सी लॉटरी लग गई दोस्तों। तो आप लोगों को क्या करना है, इस स्टॉक में बस इन्वेस्टमेंट करना है और कुछ नहीं करना है दोस्तों, ठीक है। आज का अगर हम परफॉर्मेंस देखते हैं टीसीएस का, तो देखिए तीन हज़ार अड़तालीस रुपये पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, मामूली सी गिरावट देखने को मिल रही है, ठीक है। तीन हज़ार इक्यावन रुपये के प्रीवियस क्लोज था, ओपन हुआ तीन हज़ार पिचहत्तर, गैप अप ओपनिंग लिया, हाई लगाया तीन हज़ार अस्सी का, लो लगा रहा है तीन हज़ार, मतलब अस्सी पॉइंट का मूवमेंट हो रहा है। वॉल्यूम अगर देखिए तो बहुत कम देखने को मिल रहा है, मात्र सैंतीस लाख क्वांटिटी का। बाकी बावन बिक का और बावन बिक का लो देख के तो आपको बहुत पछताना आ रहा होगा। ये हंड्रेड एंड वन परसेंट में आप लोगों को गारंटी दे रहा हूँ दोस्तों, ठीक है, कि आप लोगों को बहुत पछताना हो रहा होगा। अब आप देख सकते हो करीबन 40% की डिलीवरी अभी ही ले ली गई है, क्योंकि ये स्टॉक में धमाका होने वाला है। कल रिजल्ट है, मंडे को सीधा परफॉर्मेंस देगा तो गैप अप ओपनिंग लेगा। अभी से तैयारी कर ली कौन ने, शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स ने, स्विंग ट्रेड ट्रेडर्स ने। तो आप देख सकते हो करीबन 15 लाख क्वांटिटी डिलीवरी ली गई है, मतलब इतना जोरदार इनका परफॉर्मेंस बताया गया है। कंपनी इन्फॉर्मेशन की अगर बात करता हूं तो डिविडेंड की तारीख भी आ गई है, रिकॉर्ड डेट 14 जनवरी। आपको 14 जनवरी से पहले पहले इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा दोस्तों, जो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। और यहाँ पर आप देख सकते हो फाइनेंशियल रिजल्ट जो है वो 8 जनवरी को आने वाला है। अब अपन चलते हैं सेकेंड कंपनी के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो सेकंड कंपनी है इन्फोसिस लिमिटेड, ठीक है। इन्फोसिस की अगर मैं बात करता हूँ, आज इसमें भी मामूली सी एक परसेंट की गिरावट देखने को मिली। बारह सौ छियासठ रुपये के आसपास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। लगभग आज ये स्टॉक बारह सौ संतानवे का हाई बनाया है, बारह सौ पचपन रुपये का लो बनाया है। आज अगर इस ट्रेड में, इसके ट्रेड में वॉल्यूम देखेंगे तो लगभग एक करोड़ नौ लाख क्वान्टिटी का वॉल्यूम रहा है। बावन बिक का ही बावन बिक का लो देख के इसमें भी पछताना आपको भयंकर तरीके से आने वाला है, क्योंकि आप देख सकते हो 6 जनवरी 2021 का टैग लग चुका है, ठीक है, जो तेरह सौ दो रुपये का अपना बावन बिक का हाई है, बावन बिक का लो मात्र पाँच सौ नौ रुपये का है, ठीक है। आप अगर देखेंगे आज की डिलीवरी पैटर्न तो देख सकते हो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट की डिलीवरी पैटर्न है। क्वांटिटी में देखेंगे तो तिरपन लाख नवासी हज़ार पाँच सौ सत्रह क्वांटिटी हमें देखने को मिल रही है, मतलब काफ़ी अच्छी तरीके से इसने अपनी क्वांटिटी बिल्ड की है। यहाँ पर भी आप देख सकते हो दोस्तों, इन्होंने भी अपना जो फाइनेंशियल रिजल्ट है उसका अनाउंसमेंट कर चुके हैं। जो अब अगर आप देखेंगे तो इसकी डेट है दोस्तों तेरह जनवरी 2021, ठीक है। तो इस स्टॉक को भी काफ़ी अच्छी तरीके से फोकस में रख के चल सकते हो। तो आपको देखने को मिल रहा होगा the consider has approve the financial result of the period end December इकतीस, मतलब दोस्तों ये स्टॉक भी अपना तगड़ा रिजल्ट प्रोवाइड करने वाला है। तो यहाँ पर क्या है, इस स्टॉक को भी फोकस में रख के चलिए, क्योंकि जो इनका परफॉर्मेंस है वो आपको पता ही है कि किस बेस पे चल रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए, मैं इन्फोसिस के चार्ट पैटर्न पे आपको लेके आया हूँ, ठीक है। ये नॉर्मली इंट्राडे का चार्ट है। यहाँ पर अगर मैं पाँच दिन का मूवमेंट बताता हूँ, इस हाई पे बताता हूँ तो लगभग तीन परसेंट का था। यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है नॉर्मल सी। यहाँ पर अगर देखेंगे एक महीने में करीबन नौ परसेंट का, इस हाई पे कवर करता हूँ तो बारह परसेंट का। छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो छः महीने में आप लगभग देख सकते हो स्टॉक में तिरसठ से अड़सठ परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल की मैं बात करता हूँ, पाँच साल में स्टॉक मरी से मरी हालत में घूम रहा था और पाँच साल में लगभग एक सौ अड़तीस परसेंट का रिटर्न। बात यह है कि दोस्तों पाँच साल में मरी से मरी हालत में जो घूम रहा था ना, वो आपको लगभग छः महीने पहले उसी प्राइस पर ये स्टॉक मिल रहा था, ठीक है। तो भी बहुत सारे ट्रेडर्स ने इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट नहीं किया, उसको अनदेखा किया, लेकिन आज वो ऐसा ब्लास्टेड हो चुका है। ओवरऑल की अगर मैं बात करता हूँ, बहुत पुरानी कंपनी मार्केट में आप देख सकते हो लगभग बहुत नीचे तक आई थी दोस्तों। परफॉर्मेंस यहाँ पर भी जारी है, यहाँ पर भी जारी है, डीप आया, लेकिन फिर से कंसोलिडेट करके स्टॉक ने एक अपसाइड का मूवमेंट किया। मतलब दोस्तों स्टॉक में जो चीज़ें मिलना चाहिए, जो कंपनी में हमें मिलना चाहिए, इसमें आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है इन कंपनियों को जोड़ना जिनका परफॉर्मेंस हमें बहुत तेज़ी से मिलने वाला है। तो दोनों कंपनियों को फोकस में रखिए। एक दोस्तों तेरह तारीख को मार्केट हिलाने वाली है और एक कंपनी दोस्तों आठ तारीख मतलब कल की डेट में मार्केट हिलाने वाली है। तो आप लोगों को दोनों को अपनी वॉच लिस्ट में रखना है, दोनों में परफॉर्मेंस देखना है और डालना है अपना आंख बंद करके पैसा दोस्तों, ठीक है। तो चलिए अब इस वीडियो को भी क्लोज करता हूँ। वीडियो के माध्यम से आप लोगों को अपडेट दे दिया है। क्वालिटी वाले इन्वेस्टमेंट है, डेट फ्री कंपनी, इतना इतना पैसा है दोस्तों। 12 लाख करोड़ की मार्केट कैपिटल वाली टीसीएस हो दोस्तों, उसके आधे हिसाब से अगर मैं बात करता हूँ इन्फोसिस है, तो आप लोगों को बहुत पैसा कमाने का मौका है दोस्तों इन कंपनियों में जो इतने शानदार तरीके से परफॉर्मेंस कर रही है दोस्तों, ठीक है। तो आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे आप लोगों को इंट्राडे की टिप्स प्रोवाइड की जाती है। Thank you दोस्तों।